Hello and welcome to foodfied जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़ और आज की हमारी जो सुपर टेस्टी रेसिपी है ना, वो है ये Pindi chole. बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और इनको आप पूरी के साथ, भटूरों के साथ या रोटी के साथ, राइस के साथ, जिसके साथ भी खाओगे ना यार, बड़े मज़े आते हैं खाने में, स्पेशली भटूरे के साथ। तो वाह वाह वाह, क्या कहने, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, यम्मी और बिना प्याज लहसुन ये वाले छोले ना, सच में आपको लगेगा भी नहीं आपने प्याज लहसुन यूज़ भी नहीं करा है और बहुत यम्मी लगते हैं। तो चलिए फटाफट से रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं ले आई हूँ ये भीगे हुए छोले। तो रात भर मैंने इनको भिगो दिया था, अच्छे से ये फूल चुके हैं। अभी इनको ना बॉईल करेंगे। तो बॉइलिंग में हम थोड़ी बहुत चीज़ें इसमें ऐड करने वाले हैं। तो पानी देखो मैंने जो रात भर भिगोया था ना वो वाला तो निकाल दिया और इनको ले लेंगे कुकर में। कुकर में सारी चीज़ें ऐड करेंगे। इनको कलर देना है हमें, तो कलर किस चीज़ से देंगे वो मैं आपको बताती हूँ। तो मेरे पास ना एक तो आंवला कैंडी है, ये मैंने घर पे ही बनाई है, इसकी रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। ये हमेशा छठ, मतलब ऐसे हम लोग बोलते हैं छठ बारह महीने <laughs> मतलब हमेशा साल भर के लिए ये मैं स्टोर करके रखती हूँ, जब भी पेट दर्द हो कुछ भी हो तो ये बड़ी ही यूज़फुल होती है। तो ये मैं ऐड कर रही हूँ। इसके साथ ही चाय पत्ती, तो एक पोटली बना के मैं चाय पत्ती यूज़ कर रही हूँ। आप चाहो तो चाय पत्ती का पानी भी यूज़ कर सकते हैं, बट इस तरीके से ये और भी अच्छा कलर देता है। तो इस तरीके से ना एक पोटली बना लेंगे चाय पत्ती की और ये हमारे छोलों में हम ऐड करेंगे। तो काफ़ी अच्छे से मैं इसको बांध रही हूँ, सिक्योर कर रही हूँ, ताकि इसमें से पत्ती जो है वो बाहर ना निकले, सिर्फ हमें इसका कलर चाहिए। और आंवला और इस चाय पत्ती की वजह से ना काफ़ी अच्छा जो मार्केट वाला कलर है ना वो आएगा इसमें। अभी इसमें ना बेकिंग सोडा मैं ऐड कर रही हूँ। बेकिंग सोडा डालना ज़रूरी है ताकि ये जो छोले हैं वो अच्छे से गले, अदरवाइज़ थोड़े खड़े खड़े रहते हैं ना, वो हमें नहीं चाहिए। इसके साथ ही देखो नमक जा रहा है यहाँ पे, तो नमक अभी अच्छे से क्वांटिटी में मैं डाल रही हूँ, बाद में भी थोड़ा सा ऐड करूँगी ग्रेवी के हिसाब से, बट अभी छोलों के हिसाब से मैंने नमक दे दिया है। एक बड़ी इलायची दी है ताकि अच्छा सा इसकी एक खुशबू इसमें आए। साथ ही देंगे तेज़पत्ता, ये लीजिए तेज़पत्ते भी इसमें आ गए। खड़े मसाले अभी मैं ऐड कर रही हूँ, बाद में इसमें कोई खड़ा मसाला हम नहीं डालने वाले हैं। और साथ ही पानी डाल के इनको हम बॉईल कर लेंगे। तो आप देख सकते हो अभी कलर किस तरीके का है छोले का, और बाद में ये एकदम से चेंज हो जाएगा चाय पत्ती और आंवला की वजह से। आप चाहो तो अनारदाना भी दे सकते हो, अनारदाना मैं नहीं यूज़ कर रही हूँ, मैं आंवला यूज़ कर रही हूँ। और खटाई के लिए आंवला तो है ही, साथ में इमली का पानी भी हम यूज़ करेंगे, बट वो हम बैचेस में यूज़ करेंगे। थोड़ा-थोड़ा करके मैं आपको बताती जाऊंगी। और आप देख सकते हो कलर एकदम से चेंज हो गया है छोले का।
तो अगर जितना आपको गाढ़ा चाहिए उतनी देर आप इसको छोड़ दो ऐसे ही तो कलर जो है वो और ज़्यादा गाढ़ा गाढ़ा होता जाएगा। बट अभी क्योंकि मुझे इतना ही चाहिए तो मैंने ऐसे ही कलर में इसको यूज़ करा है। और आंवला मैं नहीं निकालूँगी, बाकी सारी आई I mean mean, जो चाय पत्ती है वो निकाली और सारी चीज़ें है ना वो इसी में रहने दी हैं। तो आप देख सकते हो कलर काफ़ी प्यारा इसका आया है, एकदम चेंज हो गया है छोले का कलर। और ये जो चाय की पोटली थी ना, इसमें भी मैं पानी दे के छोड़ दूँगी थोड़ा सा, ताकि इसका कलर और निकलता जाए और ये पानी बाद में हम छोले में ही यूज़ कर लेंगे। आप देख सकते हो इसमें से पानी काफ़ी अच्छा कलर दे रहा है, तो इसको छोड़ दूँगी मैं पानी के अंदर ही। अभी चलिए फटाफट से अब गैस ऑन करेंगे और इस पर चढ़ाएँगे लोहे की कढ़ाई। लोहे की कढ़ाई काफ़ी अच्छी हेल्प करेगी हमारी और जो छोले हैं उनका कलर चेंज करने में। अब ये छोले जो हैं वो बनेंगे घी में, तो यहाँ पे घी ले लिया है, उसको गर्म करा और जो छोले हैं वो डाल दिए। अभी आपने देखा कोई मैंने तड़का नहीं लगाया, ना प्याज लहसुन ना कोई जीरा, कुछ भी मैंने इसमें नहीं दिया है, सिर्फ ऐसे ही ये छोले हम ऐड कर देंगे। तो ये लीजिए सारे छोले जो हैं वो कढ़ाई में आ चुके हैं। कितने प्यारे लग रहे हैं ना दिखने में ही एकदम। ये जो ठेले पे मिलते हैं ना छोले भटूरे, जो अमृतसर पंजाब साइड मिलते हैं, दिल्ली वाले छोले, आप वो समझ के चलो कि वैसे ही ये बन रहे हैं और सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं। तो अभी हम छोले का मसाला यहाँ पे बनाएंगे, तो इसके लिए ना छोटी सी दालचीनी, साथ में ना बड़ी इलायची के दाने मैंने निकाल लिए, लौंग, जीरा, काली मिर्च, सूखा धनिया, साथ में जीरा, एक चक्री फूल, ये सारी चीज़ें हमने ली हैं। इनको थोड़ा सा हल्का सा रोस्ट करेंगे, बिल्कुल हल्का सा, मतलब ऐसा इनका जो मॉइस्चर है ना वो निकल जाए। फिर यहाँ पे कसूरी मेथी, हल्दी बिल्कुल तो कम डाली है, उसके साथ ही धनिया पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर दिया है। अब बस इनको ना गैस बंद कर दूंगी और ऐसे ही बस इसको भूनना है, बिल्कुल इनको जलाना नहीं है हमें, ऐसे ही गरम कढ़ाई में हो जाएगा। और ये देखो गैस मैंने कर दी है बंद और ये बिल्कुल बस हल्का सा चला लिया और ये बिल्कुल रेडी हैं। ज़्यादा अगर गरम करोगे तो मसाले जो हैं वो सूखे मसाले जो हैं वो जलने का डर रहता है। तो बस हल्का सा फ्रेगरेंस ये दे रहे हैं, बस उतना ही हमें गरम करना है। फिर इसको ठंडा करके ना पीस लेंगे। तो चलो फटाफट से अभी ये पीसने के लिए डाल देती हूँ और ये हमारा छोले का बहुत ही टेस्टी सा मसाला रेडी हो जाएगा। तो मार्केट से मसाला लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, इस तरीके से आप बनाकर इसे यूज़ कर सकते हो। और आप देख सकते हो कितना ये अच्छा लग रहा है दिखने में और खुशबू भी बहुत ज़्यादा अच्छी है इसकी। तो चलिए मसाला तो हमारा बिल्कुल तैयार है, आगे की प्रोसेस कर लेते हैं। वापस देखिए छोलों पे आ गए हैं, छोले काफ़ी अच्छे से यहाँ पे पक रहे हैं।
ऑलमोस्ट मतलब पक तो पहले ही गए थे, बट अभी भी हमें इसे इस काली कढ़ाई में पकाना है। तो साथ साथ देखो चीज़ें इसमें ऐड करते जाएँगे। अभी हमने डाल दिया है इसमें ये छोले का मसाला। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसके साथ इनको पकने देंगे ताकि जो मसालों का फ्लेवर है वो छोले के अंदर आए। तो ऐसे ही बीच बीच में काफ़ी सारी चीज़ें हमें ऐड करनी है। क्या क्या ऐड करनी है वो मैं बीच बीच में आपको बताती जाऊँगी। और देखिए काफ़ी अच्छे से मसाले जो हैं वो पके हैं। अभी इसमें डालेंगे हम ये इमली का पानी। खूब सारा पानी मैंने ऐड करा है क्योंकि अच्छे खट्टे खट्टे छोले काफ़ी अच्छे लगते हैं। फिर इसको पकने देंगे और अच्छे से ये पकेगा। जितना अच्छा पकेगा उतना ही अच्छा इसका टेस्ट आएगा। ग्रेवी काफ़ी अच्छे से हो गई तो मैंने इसमें नमक ऐड करा है ग्रेवी के अकॉर्डिंग। फिर इसको मिक्स करेंगे और पकने देंगे। ऐसे ही बीच बीच में चीज़ें हमें ऐड करनी है। साथ ही अभी देखो इसमें हम हरी मिर्च और अदरक को एकदम ऐसे स्लाइस में काट के वो ऐड करेंगे। तो आप देख सकते हो अदरक और हरी मिर्च दोनों मैंने इसमें स्लाइसेस में काट लिए हैं, वो इसमें ऐड कर दिया है मैंने। इनको भी इसके साथ पकने देंगे। तो आप देख सकते हो बिना प्याज लहसुन हम ये बना रहे हैं और बहुत यम्मी यम्मी सा बना रहे हैं। अभी जो ये चाय की पोटली हमने रखी थी ना, वो पानी भी इसमें ऐड कर दूँगी और अच्छे से मिक्स कर दूँगी। एक साइड में मैंने ना दो तीन आलू क्यूब्स में काट लिए और उनको ना बॉईल कर लिया था और बॉईल करके अभी उनको भी हम फ्राई करेंगे और वो भी हमारे छोले में जाएगा। बहुत यम्मी लगता है इस तरीके से। और ये देखिए छोले बिल्कुल तैयार हैं तो इनमें डाल दिया मैंने हरा धनिया और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। तो चलिए अभी क्या करेंगे हम, आलू फ्राई करेंगे और छोले आप देख सकते हो कितने प्यारे लग रहे हैं ना दिखने में, बहुत ज़्यादा यम्मी हैं। तो इसको तो अभी निकल रख देंगे हम साइड में और कढ़ाई में चढ़ा देंगे तेल। और तेल गर्म होने के बाद इसमें हम फ्राई करेंगे कटे हुए आलू। मतलब ये बॉईल कर लिए हैं मैंने, ऐसी इसी तरीके से काट कर फिर बॉईल कर लिए थे एट्टी परसेंट तक। और फिर इनको ना बिल्कुल छान लिया था अच्छे से, पानी बिल्कुल एकदम सूख जाए। उसके बाद इनको फ्राई करेंगे ना तो काफ़ी अच्छे से ये क्रिस्पी क्रिस्पी फ्राई हो जाते हैं और ऐसे भी बहुत यम्मी लगते हैं। बाकी छोलों के साथ तो लगते ही हैं। तो मेरे बच्चे तो जब भी मैं ये बनाती हूँ ना, अलग से रखवा लेते हैं, मम्मा हमको तो आलू ऐसे ही दे दो। इतने ज़्यादा ये टेस्टी लगते हैं। जब इनको बॉईल करो ना तो हल्का सा नमक डाल देना पानी में तो इनमें ना काफ़ी अच्छा एक नमकीन टेस्ट आता है। तो एकदम फ्रेंच फ्राई जैसे ये टेस्ट करते हैं। तो अभी इसको ना थोड़ा सा मैं लाल मिर्च का पाउडर और नमक डाल के ना टॉस कर लूँगी तो काफ़ी टेस्टी ये लगेंगे। आप चाहो तो इनको ना बिना लाल मिर्च और नमक करे आप इनको छोलों में भी मिक्स कर सकते हो, अगर अलग से नहीं देना चाहते हो तो। अदरवाइज़ इनको जब भी आप छोले सर्व करो उसके ऊपर चार पांच आलू रख के फिर सर्व करो, काफ़ी अच्छा लगता है देखने में भी और खाने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये लीजिए इनको थोड़ा ऐसे छोले के ऊपर हम डाल देंगे। और आप देख सकते हो कढ़ाई की वजह से और जो हमने आंवला डाला है उनकी वजह से ना जो छोले हैं उनका कलर काफ़ी चेंज होता जा रहा है। और ये लीजिए यम्मी यम्मी से हमारे छोले जो हैं वो बिल्कुल रेडी हो गए। और मुझे तो मतलब ये जो छोले हैं बहुत ज़्यादा पसंद आए, घर में सबको ही बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं जब भी ये बनाती हूँ। I hope आपको भी ये रेसिपी काफ़ी पसंद आएगी, तो एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे बताना आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि ऐसी ही टेस्टी टेस्टी रेसिपीज़ आप तक पहुंचती रहें। ये लीजिए अदरक के साथ और जो आलू हैं उनके साथ मैंने इनको थोड़ा सा सजाया और भटूरे के साथ सर्व करा। बहुत यम्मी से ये छोले ज़रूर बनाना, खाकर देखना और अच्छे लगे तो लाइक करना, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद आए। बाय बाय, मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।